देखिए, हालांकि ये कांग्रेस का आंतरिक विषय है, परंतु एक तरफ आप देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में एक मिशन और विजन वाली पार्टी और अलायंस है, और दूसरी तरफ एक ऐसा अलायंस है और एक ऐसी पार्टी कांग्रेस पार्टी है जिसके भीतर ही डिवीजन है, कंफ्यूजन है और ये टुकड़े टुकड़े अलायंस है। आज जिस प्रकार से अरविंदर लवली जी ने सारी बातें स्पष्ट कर दी है, पहले तो दिल्ली से ऐसे प्रत्याशियों को उतारना जिनका ना दिल्ली से कोई वास्ता था, ना उनकी पार्टी से कोई वास्ता था, इसीलिए Kanhaiya Kumar से और उदित राज से नाराज होकर कई कांग्रेस के कार्यकर्ता जो बचे कुचे थे वो सड़कों पर थे। उन्होंने कहा कि किस प्रकार से Kanhaiya Kumar जिसने आतंकवादियों की पैरवी की है, नक्सलियों को शहीद कहा है, सुरक्षा बलों को बलात्कारी कहा है, ऐसे व्यक्ति को टिकट कैसे दिया गया? परंतु क्योंकि कांग्रेस का हाईकमांड चाहता था तो उनको टिकट दिया गया। और दूसरी विचित्र स्थिति ये थी कि जिस आम आदमी पार्टी का जन्म कांग्रेस को खत्म करते हुए हुआ, जिसने कहा शीला दीक्षित जी को जेल भेजेंगे, सोनिया गांधी को जेल भेजेंगे, जिनके साथ पंजाब में आज भी उनकी कुश्ती है, उनके साथ दिल्ली में मोहब्बत और दोस्ती कर दी आपने। और पंजाब में कांग्रेस के लिए कहा जाता है एक थी कांग्रेस, कांग्रेस आम आदमी पार्टी को राष्ट्रहित के विरोधी और भ्रष्टाचारी कहती है, परंतु दिल्ली में एक दूसरे के गले मिलते हैं। इस प्रकार की कंफ्यूजन और कॉन्ट्रडिक्शन जनता लगातार समझ रही थी और इसीलिए अब कांग्रेस के वर्कर और कांग्रेस के कार्यकर्ता भी इस प्रकार के अनहोली नेक्सस और अनहोली कैंडिडेट से त्रस्त आकर अपनी फ्रस्ट्रेशन को बयान कर रहे हैं। वैसे हमने देखा है कि इस पूरे अलायंस में जम्मू कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक ये टुकड़े टुकड़े और कलेश ही चलता है। उमर अब्दुल्ला बनाम महबूबा मुफ्ती, बंगाल में तृणमूल कांग्रेस बनाम कांग्रेस और लेफ्ट। हमने देखा है पंजाब और दिल्ली में क्या चल रहा है, केरल में भी लेफ्ट बनाम कांग्रेस चल रहा है, बिहार से उनके एक साथी निकल गए, यूपी से उनके एक साथी निकल गए। तो हर जगह कोई मिशन विशन नहीं है, इनके अलायंस में केवल पॉलिटिक्स ऑफ डिवीजन और फ्रस्ट्रेशन है। इसलिए रांची में भी जूते चप्पल चल रहे थे आरजेडी और कांग्रेस के बीच में, और यहां पर भी अब जो कलेश सामने निकल कर आया है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।